नमस्कार आप देख रहे हैं भारत टाइंच न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचर उत्रप्रदेश के जनपत मैंपुरी के तहसील छेत्रे की ग्रामिनों ने उनके गाव में सारवजनिक मंदर पर अवैद कब्जे धारियों द्वारा कब्जा करने की शिकायत कर कब्जे करचना करने पर काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा है ग्रामिनों ने अधिकारियों से मंदर को कब्जा मुक्त कराने की मांग की है ममला किशनी तहसील छेत्रे के संथपुर गाव से जुड़ा है जहां के लगभक एक स्थेक्ड़ा लोगों ने तहसिल पर पहुंच मंदर के स्थापना की थी वो स्वर्ग सिधार गए और उनका चिलाना अंदास है उनसे शादी कर ली है उसके चार बेटाrau तीन बेटिया है मंदर की जमीन सा जो आय होती है वो कब्जधारी अपने कब्जे मेंलिये हुए उसने मंदर पर कोई भी वेकासकारि नहीं कराया भ जिरजीरे मंदर अपना स्थित्व खुद्धा चला जा रहा है, मंदर ढूटने के कगार पर है, हम लोगों को पूजा अर्चना करने में काफी परिशानियों का सामना करना पड़ती है, वह गाफ की निवासी राम मूर्थी देवी ने बताया कि उनके गाफ का मंदर तूट फ सिंग नवरत्न अनोज संतोष राहूल हुकुम सिंग विनूत कुमार अनिल अजब सिंग शामलदास यूगिंज गौराव अशोक अंकेत आधी सेकडा लोग मौजूद रहे मंदर उसके अवेद कपजा किया है, बावा रामदेश, रामदास यादव जो देवपुर के निवासी है और वो अपने पुत्रों को सारी संपत्ती बाढ़ चुके हैं, मंदर की तरफ कोई ध्यान नहीं है और मंदर जो सारजनिक चीज होती है, उस पर किसी का आने जाने का हक नहीं है और वहाँ गंदकी फैलाए हुए है, हमारी सिरफ सरकार से यह निवेदन है कि आप बहाँ आकर इस्तिती का मुएना करें और हम लोगों को लिए बहाँ पर इंट्री करमाएं और यह चाहते हैं हम लोगों में एक पराना मंदर है ठाकोजी माराज का जिसे चालिस बी का जमीन लगी हुई है और लगों चालिस बस हो गए उन्होंने इस्तापना की थी मंदर की वो खतम होगे, उनका चेला उसने साधी कर लिए है और मंदिर की देख रेकना होने के काग, मंदिर जर्दा आलत में पहुच गया है, उसका असलिट खतम होने का गार पहर पूजा पाट होती नहीं है, और इसमें जानुबर बहुत गंदगी है, किसी को बहां आने जाने का कोई अधिकार नहीं है, हम लोग इसलिए आई है, ग्य अधिकारी के पास आएदे क्या स्वसंदी आए भी?